वाले हैं आज के सेशन में 16 अक्टूबर शिफ्ट 3 और 17 अक्टूबर शिफ्ट 1 के क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे। तो गाइस फटाफट से सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए। एंड गाइज आप हमें हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी ज्वाइन कर सकते हैं और करंट अफेयर्स और जो वेरियस स्टडी मटेरियल्स है वो आपको वेबसाइट पे भी अवेलेबल है। सो PendulumEdu डॉट कॉम को आप ज़रूर विजिट करिए, वहाँ पर क्विजेज अवेलेबल है, उनको अटैम्प्ट करिए, मॉक टेस्ट को अटैम्प्ट करिए और फीडबैक अपना ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं। गाइज एक बार कंफर्म करिए आपको मेरी आवाज़ आ रही है क्लियरली? चलिए ओके। सो अतुल हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सो गाइज सेशन को एक बार लाइक और शेयर ज़रूर करिए, ठीक है। I wait for two seconds, two three seconds. आप फटाफट से सेशन को डिफरेंट प्लेटफॉर्म पर शेयर करके आइए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग होंगे तभी जो सेशन में आपका इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। तो जल्दी से कमेंट करके गाइज जो है अपना बताइए, ठीक है, अपनी प्रेजेंस जो है थोड़ा शो कीजिए और साथ ही सेशन को एक बार शेयर ज़रूर करिए, वेरियस प्लेटफॉर्म्स पर इसको शेयर करिए गाइज। चलिए तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। ओके चलिए, हनुमंता जुड़ चुके हैं हमारे साथ, सोनू जुड़ चुके हैं, हेलो सोनू। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। So the capital of which empire was not in South India? South India में किसकी कैपिटल जो है वो लोकेटेड नहीं है? सो, आपका पाला, चोला, चेरा एंड पल्लवा। जल्दी से कमेंट करके बताइए, फटाफट से कमेंट करके बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। The capital of which empire was not in South India? So correct answer क्या होगा इसका? Pala, option A correct answer होगा। Yes Ashish, Rahul, hello everyone. चलिए okay, yes Hanumant, right option A correct answer है। Atul, right option A correct answer है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। अच्छा, पाला क्यों नहीं होगा? क्योंकि पाला जो आपका एम्पायर था ये आपका बंगाल और बिहार में फैला हुआ था, तो इसीलिए साउथ इंडिया उसकी कैपिटल नहीं थी। Chola, Chera, Pandyas, Pallavas, these were in South India, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, which application was launched by RBI in January 2020 to help visually challenge people to identify new currency notes? तो आरबीआई के द्वारा एक एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया था, एक ऐप को लॉन्च किया गया था विजुअली चैलेंज पीपल के लिए। सो इसका नाम था ओल्टास मनी DRI and NEFT। फटाफट से बताइएगा इस। आशीष, ऐसे नहीं होता है ना, आपका जो टाइमिंग है that are fixed, तो फिक्स टाइमिंग्स पे ही आपकी क्लासेस होती हैं, ठीक है।
चलिए, yes, right option B correct answer है Hanumanta, right, money is the correct answer. Yes Ashish, right option B correct answer है। सो आरबीआई ने एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया था, इसका नाम है मनी, ये शॉर्ट फॉर्म है, फुल फॉर्म क्या है इसका? मोबाइल एडेड नोट आइडेंटिफायर, ठीक है, फुल फॉर्म याद कर लो, मोबाइल एडेड नोट आइडेंटिफायर, ताकि जो आपके विजुअली चैलेंज पर्सनस हैं इनको आइडेंटिफाई कर सकें जो भी आपके करेंसी नोट्स के डिनोमिनेशन है, कितने रुपये का कौन सा नोट है, तो उनके डे टू डे ट्रांजेक्शन्स में उनको काफ़ी ईज हो जाएगा, तो उसके लिए आपका ये लॉन्च किया गया था मनी, ठीक है। Yes Atul, right option B correct answer है। नेक्स्ट देखिए, who was India's first chief of defence staff? Bharat का पहला चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? General Bipin Rawat, general Arjan Singh, general Vijay Kumar and general Manoj Mukund Naravane. So chief of defence staff जो ये आपका न्यूली क्रिएटेड पोस्ट है, पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? सीडीएस। यस, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा इस। विद इन वन और टू डेज आपको शेड्यूल शेयर कर दिया जाएगा आशीष, ठीक है, विद इन वन और टू डेज आपको शेड्यूल बता के और आपकी क्लासेस जो है स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। आप ये मान के चलिए कि मंडे से तो आपका पक्का हो जाएंगी, ठीक है, मंडे से तो पक्का आप रीजनिंग की क्लासेस देखेंगे। Yes, so option B correct answer, okay, option A correct answer होगा, इट्स जनरल बिपिन रावत, ठीक है, option A, Atul option A correct answer होगा, बिल्कुल, yes Bipin Rawat correct answer है। Sonu, yes Ashish right, Hanumanta right, option A correct answer है। सो, uh, जनरल मनोज मुकुंद नरवणे कौन है? ये आपके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, he is chief of army staff, ठीक है। अच्छा बताइए, चीफ ऑफ एयर स्टाफ बताइए और चीफ ऑफ नेवल स्टाफ भी बताइए। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ भी बताइए और चीफ ऑफ एयर स्टाफ भी बताइए, दोनों बताइए कमेंट करके फटाफट से, ठीक है, जल्दी से बताइए, क्विकली कमेंट करिए guys. Chief of naval staff of और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ दोनों बताइए, दोनों पता होने चाहिए आपको, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको कहीं भी पूछ सकते हैं। So chief of naval staff कौन है? करमबीर सिंह है। और चीफ ऑफ एयर स्टाफ कौन है, जल्दी से बताइए। चीफ ऑफ एयर स्टाफ कौन है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया, ठीक है, क्लियर सभी को? Yes right, yes Hanumanta Bhadauria जो है ये आपके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट देखते हैं।
Which of the following is a popular dance form of Lakshadweep island? Lakshadweep island का पॉपुलर डांस फॉर्म कौन सा है? कुचिपुड़ी, कोली, कथक एंड कोलकली। जल्दी से बताइए आपके पॉपुलर डांस फॉर्म कौन सा है लक्षद्वीप आइलैंड का। देखिए आपको डांस फॉर्म से क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं। देखिए अभी आपने जितनी भी शिफ्ट्स देखी है, हर शिफ्ट में एक ना एक क्वेश्चन आपको या तो डांस फॉर्म से, फोक डांस से, या फिर कोई और मतलब आपका रिलेटेड टू ट्राइब्स, या फिर कुछ ऐसे रीजन है जो बहुत, अ, थोड़े दूर दराज के क्षेत्र हैं आपके, ठीक है, जिनके बारे में ज़्यादातर आपको नहीं पता होता है, जैसे लक्षद्वीप नॉर्थ ईस्ट वाले स्टेट्स हैं, अंडमान निकोबार आइलैंड है, ठीक है, कोई ट्राइब हो गई, ठीक है, जो चर्चा में तो रहते हैं बट ज़्यादा पता नहीं रहता उनके बारे में। यस, सो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी होगा, राइट, बिल्कुल सही है, कोलकली। ठीक है, दो ऑप्शन तो आप वैसे भी एलिमिनेट कर सकते हो, कुचिपुड़ी और कथक तो आप एलिमिनेट कर ही सकते हो, है ना। तो कुचिपुड़ी ये तो आपका क्लासिकल डांस है। सो कौन से स्टेट का क्लासिकल डांस है कुचिपुड़ी? आंध्र प्रदेश। और जो आपका कथक है, this is also a classical dance. ये कहाँ का क्लासिकल डांस है? उत्तर प्रदेश का, राइट। अच्छा, कोली क्या है? कोली ये आपका फोक डांस है। कहाँ का फोक डांस है ये? महाराष्ट्र का। और जो कोलकली है ये आपका कहाँ का है? लक्षद्वीप आइलैंड का है, ठीक है। Yes, option D correct answer है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट देखिए। Who is the author of the book Reset Regaining India's Economic Legacy? ये किताब है Reset Regaining India's Economic Legacy, इसके ऑथर कौन है? सुकेतु मेहता, अभिजीत बैनर्जी, सुब्रमण्यन स्वामी और रघुराम राजन। जल्दी से कमेंट करके बताइए अगर पता हो तो आपको, जल्दी से बताइए, अगर नहीं पता है तो आप कमेंट कर दीजिए, नहीं पता है, पता है तो बताइए। यस, सो क्या करेक्ट आंसर होगा इसका? ऑप्शन सी होगा, that is Subramanian स्वामी के द्वारा reset regaining India's economic legacy ये लिखी गई है किताब। Yes Atul, right option C correct answer है। नेक्स्ट देखिए, leukopenia is an abnormal increase in red blood cells, decrease in WBCs, decrease in RBCs and increase in WBCs. जल्दी से कमेंट करके बताइए, ल्यूकोपीनिया ये एक एबनॉर्मल कंडीशन है किस चीज़ की? आरबीसी वाइट ब्लड सेल्स की इंक्रीज या होता है उसमें या फिर डिक्रीज होता है, क्या होता है ल्यूकोपीनिया में? सो ल्यूकोपीनिया, देखिए पहली बात तो आप डब्ल्यूबीसीज का जो अनदर नेम है उसको क्या कहते हैं? ल्यूकोसाइट्स कहते हैं, राइट। तो ल्यूको वर्ड से ही आप ये, अ, जो है इमेजिन कर सकते हो, आप ये लिंक कर सकते हो कि ल्यूको वर्ड जहाँ भी आ गया that is related to your white blood cells. तो आपको पता है हमारे जो ब्लड होता है इसमें आपकी थ्री टाइप्स ऑफ सेल्स होती हैं, ठीक है, एक होती है आपकी आरबीसीज, रेड ब्लड सेल्स, जिनमें हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है, ठीक है, एंड then जो उसका रेड पिगमेंट है उसकी वजह से रेड कलर की होती है। दूसरी होती है आपकी डब्ल्यूबीसी जो आपकी इम्यूनिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, और एक होती है आपकी प्लेटलेट्स, ठीक है, और इसके अलावा ब्लड में प्लाज्मा होता है। सो, ल्यूकोपीनिया जो है ये आपकी एबनॉर्मल क्या कंडीशन है, this is decrease in WBC, इसमें डब्ल्यूबीसी जो है ये आपकी घटने लगती है, ल्यूकोपीनिया, ठीक है। एक आपने सुना होगा टर्म ल्यूकेमिया, ठीक है, ल्यूकेमिया में क्या होता है, एबनॉर्मल इंक्रीज इन डब्ल्यूबीसीज होता है, ब्लड सेल्स में एबनॉर्मल इंक्रीज होता है, ब्लड सेल्स स्पेशली आपकी डब्ल्यूबीसीज, डब्ल्यूबीसीज में एबनॉर्मल इंक्रीज होता है ल्यूकेमिया, इसको ब्लड कैंसर भी कहते हैं, ठीक है, ब्लड कैंसर ये आपका लिम्फ्स में, ब्लड में ये आपका कैंसर जनरेट हो जाता है ल्यूकेमिया। इसमें आपका जो सेल्स होती है फुली मेच्योर भी नहीं होती हैं और वो डिजनरेट हो जाती हैं, ठीक है। चलिए अभी क्लियर है, चलिए ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। I hope this is clear. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट देखिए, Which stadium was renamed as Arun Jaitley Stadium in 2019? कौन से स्टेडियम का नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम 2019 रखा गया है? Feroz Shah Kotla ground, Green Park, Eden Gardens and Wankhede stadium. जल्दी से बताइएगा इस, फटाफट से कमेंट करिएगा करेक्ट आंसर क्या होगा। सो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, ऑप्शन ए होगा, that is Feroz Shah Kotla ground. तो ये कहाँ पर है, न्यू दिल्ली में है, ठीक है। ग्रीन पार्क कहाँ पर है आपका, कानपुर में है। ग्रीन पार्क जो आपका स्टेडियम है ये कहाँ पर है, कानपुर में है। ईडन गार्डन्स कहाँ पर है आपका, ईडन गार्डन स्टेडियम कहाँ पर है आपका, कोलकाता वेस्ट बंगाल में है। और वानखेड़े स्टेडियम कहाँ पर है आपका, मुंबई में है, ठीक है। तो इसका नाम जो है रीनेम क्या किया गया है, फिरोज शाह कोटला का जो नाम है ये रीनेम करके अरुण जेटली स्टेडियम 2019 में रखा गया था। राइट ऑप्शन ही करेक्ट आंसर है। अब मुझे ये बताइए अभी कौन सा रिसेंटली एक स्टेडियम जो है जिसका नाम जो है नरेंद्र मोदी स्टेडियम रखा गया है, ये भी कमेंट करके बताइएगा इस, कौन से स्टेडियम का नाम बदलकर नरेंद्र मोदी स्टेडियम रखा गया है, फटाफट से बताइएगा इस, क्योंकि अगली बार आपको यही क्वेश्चन पूछ सकता है about this Narendra Modi stadium. तो कहाँ पर है ये आपका, पहली बात तो अहमदाबाद गुजरात में है, ठीक है। नाम क्या था इसका, पहले नाम क्या था इसका, मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम, ठीक है, क्या नाम था इसका? मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम था। हाँ बिल्कुल राइट, करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए। The carbon and energy requirements of autotrophic organisms are fulfilled by the process of dash, photoautotrophs, photosynthesis, hibernation and biosynthesis. जल्दी से कमेंट करके बताइएगा इस, फटाफट से कमेंट करके बताइए कार्बन और एनर्जी रिक्वायरमेंट जो ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म की ये कैसे फुलफिल होती, कौन से प्रोसेस से फुलफिल होती हैं? Photoautotrophs, photosynthesis, hibernation and biosynthesis. मैं बिल्कुल कमेंट देख रही हूँ आशीष, सारे कमेंट्स देख रही हूँ मैं। यस राइट आशीष, नहीं इसका ऑप्शन ए नहीं होगा, ऑप्शन बी होगा। फोटो ऑटोट्रॉफ्स क्यों होगा? फोटोसिंथेसिस होता है ना, प्लांट्स आपके ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म है, तो अपनी कार्बन एनर्जी रिक्वायरमेंट को कैसे फुलफिल करते हैं? फोटोसिंथेसिस की हेल्प से ना, यही तो प्रोसेस हो रहा होता है। फिर आपका एनर्जी का जनरेशन होता है, ऑक्सीजन का जनरेशन होता है, थोड़ा सा वाटर का भी जनरेशन होता है, ठीक है, यही तो होता है उसमें आपका, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए। Which of the following is not a central economic problem solve by the production possibility curve. कौन सी समस्या यहाँ पर प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व के द्वारा सॉल्व नहीं की जा सकती है? Full utilization of resources, sustainable consumption, economic efficiency and economic growth. जल्दी से बताइएगा इस, फटाफट से कमेंट करिए, करेक्ट आंसर क्या होगा? सभी लोग गाइस कमेंट करिए, बाकी लोग कमेंट क्यों नहीं कर रहे हैं? वॉचिंग ज़्यादा है, कमेंट सिर्फ दो ही लोग कर रहे हैं, ऐसा क्यों? सभी लोग कमेंट करिए guys. So option B correct answer हो जाएगा, that is sustainable consumption. तो ये जो आपका प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व है ये आपका डिफरेंट कॉम्बिनेशन ऑफ आउटपुट को दिखाता है कि अगर मैं करंट रिसोर्स और टेक्नोलॉजी का मैं इस्तेमाल करूं तो कैसे मैं अपने आउटपुट को, एक आउटपुट के बेसिस पे दूसरा आउटपुट कैसे आपका वेरी करेगा, डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन उसमें दिखाई देते हैं। तो ये आपका यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज से अच्छे से हो सकता है कि मैं कौन से रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके कैसे अपना प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं। तो जब आप फुल यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज करोगे तो एफिशिएंसी बढ़ेगी, इकोनॉमी ग्रो करेगी, लेकिन सस्टेनेबल कंजप्शन को हम किसी पॉसिबिलिटी कर्व से नहीं सॉल्व कर सकते हैं प्रॉब्लम को, ठीक है। So option B correct answer है। Yes Ashish, right, option B correct answer है। नहीं देखिए, अगर आपको नहीं भी आता है तो भी आप ट्राई तो करिए ना, एटलीस्ट पार्टिसिपेट करिए। नेक्स्ट देखिए, as per the eighth schedule of the constitution of India, how many languages are referred to as scheduled languages. तो आठवीं अनुसूची में हमारे संविधान के आपको लैंग्वेजेस दी, दी हुई हैं जिनको शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस कहा जाता है। कितनी लैंग्वेजेस है वो? चौदह, बीस, बाईस या फिर अट्ठारह। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा इस।
सो टोटल कितनी लैंग्वेजेस हैं, कितनी शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस हैं? Yes Ashish, right, Atul, option B correct answer, sorry C correct answer होगा, दैट इज 22। 22 शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस हैं। कौन कौन सी हैं आपकी? असमीज, बंगाली, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथली, मैथिली एंड डोगरी। ठीक है, तो अगर आप इस तरह से देख सकते हैं, जैसे हम नॉर्थ ईस्ट में अगर आप बात करें तो नॉर्थ ईस्ट और ईस्ट रीजन की, तो असमीज, बंगाली वहाँ की हो गई, ठीक है, फिर आपका मणिपुरी हो गई वहाँ से, ठीक है, थोड़ा नेपाल को भी ले लेते हैं, चलिए नेपाली हो गई, ठीक है, देन आपकी और कौन सी लैंग्वेज हो गई, ये आपकी मेजर हो गई। फिर इसके बाद आपकी साउथ में अगर हम देखें तो तमिल, तेलुगु, ठीक है, Odia, you can include that also, then Kannada, ठीक है, मलयालम, मेजर मेजर आपकी सारी लैंग्वेजेस हो गई। फिर वेस्ट में आइए, गुजराती, हिंदी तो आपका नॉर्थ वाली में कॉमन हो ही गई, ठीक है, then Kashmiri north, then Marathi Maharashtra की, तो साउथ में इसको काउंट कर लो आप, पंजाबी यस नॉर्थ अगेन, ठीक है, फिर उर्दू आपका लैंग्वेज, बोडो, ये आपकी कौन सी हुई ट्राइबल लैंग्वेजेस है आपकी, बोडो, संथली, मैथिली, डोगरी, ठीक है, तो ये सारी भी आपकी इसमें इंक्लूडेड है, ठीक है। संस्कृत, हिंदी, संस्कृत और उर्दू, ये तो आपकी इंक्लूडेड ही है, ठीक है। तो इस तरह से 22 लैंग्वेजेस को आप याद कर सकते हो। यस राइट, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Yes, third generation computers used dash, तो जो तीसरी जनरेशन के कंप्यूटर्स थे वैक्यूम ट्यूब्स इस्तेमाल करते थे, इंटीग्रेटेड सर्किट यूज करते थे, ट्रांजिस्टर्स यूज करते थे या वीएलएसआई टेक्निक को इस्तेमाल करते थे। जल्दी से बताइए, थर्ड जनरेशन कंप्यूटर्स क्या यूज करते थे गाइज? आशीष, सोनू, हनुमंता, जल्दी से कमेंट करके बताइए। सो, क्या यूज करते थे? ये इंटीग्रेटेड सर्किट्स का इस्तेमाल करते थे, आईसीज का। तो ये देखिए आप, सो फर्स्ट जनरेशन आपका 1946 से 1959 के बीच में ये टाइम पीरियड था, इसमें वैक्यूम ट्यूब्स का इस्तेमाल किया जाता था फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में। फिर इसके बाद आपके सेकेंड जनरेशन आए, ये 1959 से लेकर 1965 तक, इसमें ट्रांजिस्टर्स का इस्तेमाल किया जाता था। थर्ड जनरेशन आई 1965 टू 1971 ये रहे ये, और इसमें क्या यूज़ करते थे? इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल करते थे। Yes Ashish, Atul, Hanumanta, Sonu, right option B correct answer है। देन फोर्थ जनरेशन में आपका 1971 से 1980 तक ये आपके रहे, तो वीएलएसआई जो माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड है उसका इस्तेमाल किया जाता था, very very large scale integrated, ठीक है, फुल फॉर्म इसकी है very large scale integrated micro processor का इस्तेमाल किया जाता था। एंड फिफ्थ जनरेशन जो 1980 ऑनवर्ड्स है, इसमें यूएलएसआई माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड जो है ये आपके हैं, इसमें माइक्रो प्रोसेसर का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। क्लियर सभी को यहाँ तक?
चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Which of the following plates has the slowest rate of movement at less than 2.5 centimeter per year? तो कौन सी प्लेट है जो सबसे ज़्यादा धीमे से चल रही है, 2.5 सेंटीमीटर पर ईयर की से भी कम जो है इसका रेट ऑफ मूवमेंट है। तो Arctic ridge, North American plate, mid Atlantic ridge and East Pacific rise. हाँ बिल्कुल आशीष, कमेंट थोड़े लेट जा रहे हैं। सोनू, इसकी पीडीएफ अवेलेबल नहीं है, ठीक है, ये आपके previous year questions हैं तो आपको कहीं भी अवेलेबल हो जाएंगे। इसकी पीडीएफ आपको, चलिए आप कहते हो तो मैं फिर आपको पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगी, ठीक है। I share it on Telegram channel, आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम पे मैं शेयर कर दूंगी पीडीएफ को, ठीक है। चलिए, yes Hanumant, right option A correct answer, that is Arctic ridge. Yes, Arctic ridge is the correct answer. Next देखिए, through which of the following states does the Tropic of Cancer run? Bharat में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहाँ कहाँ से पास होता है? तो पहले तो ये याद कर लो भैया, एट स्टेट से ये पास होता है, ठीक है। चलते हैं गुजरात, राजस्थान, then आपका मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। हो गए आठ राज्य, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। तो इन आठ राज्यों से जो है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है ये आपका पास करता है। बार बार आएगा, बार बार याद हो जाएगा अच्छे से। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन बी हो जाएगा, that is Mizoram, ठीक है। Ashish, option B correct answer होगा, not Assam, it's Mizoram, ठीक है। इसीलिए बार बार मैं ये चीज़ रिवाइज करा रही हूँ क्योंकि मैं दो तीन दिन से पढ़ा रही हूँ लेकिन फिर भी भूल जाओगे, ठीक है। इसीलिए ऐसे डायग्राम के तौर पे याद कर लो, सीक्वेंस वाइज चलो, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ये एमपी कर देते हैं इसको, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएगा। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा एंड मिजोरम, ठीक है। Yes Atul, option B correct answer है। नेक्स्ट देखिए, dash is the central server in a computer network which allows associated users to access the storage capacity of the server. एक सेंट्रल सर्वर है कंप्यूटर नेटवर्क में जो आपका जो भी उससे जुड़े यूजर्स हैं उनको स्टोरेज कैपेसिटी देता है सर्वर की, तो उसको क्या कहते हैं? Application server, file server, print server and web server. जल्दी से बताइएगा इस कमेंट करके, फटाफट से कमेंट करके बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा, that is file server. File server इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, फाइल सर्वर कहते हैं उसको। नेक्स्ट देखिए, the fifth incarnation of Vishnu is known as. Vishnu ji के जो पांचवा रूप है उसको क्या कहते हैं? वाराह, कृष्ण, वामन एंड नरसिम्हा। जल्दी से बताइए, विष्णु जी का जो फिफ्थ इनकारनेशन है इसको क्या कहते हैं?
जल्दी से बताइए क्या कहते हैं विष्णु जी के इनकारनेशन को? सो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी होगा, that is वामन, ठीक है, वामन कहते हैं। तो जो आपके अवतार हैं, जैसे विष्णु जी के एक अवतार आपने सुना होगा मत्स्य, मत्स्य यानी कि जो उनका फिश का अवतार था, ठीक है। एक उनका अवतार था आपका वाराह का, ठीक है, वाराह भी उनका एक अवतार था, ठीक है। जो वाराह अवतार था वो आपका जायंट बोर का था। फिर एक कुर्मा था, ठीक है, जो टॉर्टोइज का उन्होंने लिया था रूप, ठीक है, टॉर्टोइज का जो अवतार था, बड़ा सा टॉर्टोइज बने थे वो, ठीक है। और वामन जो था ये आपका वामन अवतार, ये आपका ड्वार्फ अवतार था, ठीक है। देन आपका एक परशुराम का, परशुराम जो है ये आपके जो एक परशुराम थे ना जिनके हाथ में एक एक्स रहती थी, ठीक है, तो वो परशुराम वाला जो एक अवतार था वो भी विष्णु जी का एक अवतार था, ठीक है। तो टोटल जो है टेन अवतार्स थे, ठीक है ना। तो आपका मत्स्य, कुर्मा, वारा, नरसिम्हा भी एक अवतार था, आपको याद आ रहा होगा। नरसिम्हा की तो स्टोरी आपने सुनी होगी, है ना। नरसिम्हा का अवतार लिया था उन्होंने जब हिरण्यकश्यप को मारा था उन्होंने, ठीक है। देन एक और इसमें राम भी इनके अवतार थे, ठीक है, राम कृष्ण, ठीक है, ये भी इनके अवतार थे, कल्कि, ठीक है। अब ये जो कल्कि है ना, कल्कि, आप ये देखिए कल्कि जो है, ये कल्कि अवतार कौन सा है? ये कहा जा रहा है कि कल्कि का अवतार जो है अभी होना बाकी है, है ना। अच्छा, हनुमंता कह रहे हैं सिर्फ कृष्णा पता है, ठीक है। तो ये अवतार देखिए, यहाँ से भी क्वेश्चन आपको पूछ लिया गया। तो टोटल दस अवतार थे इनके, ठीक है। कल्कि जो है कह रहे हैं कि आने वाला है विष्णु जी का जो अवतार है, ठीक है। और कुछ लोग इसको कल्कि को रिलेट करते हैं बुद्धा से भी रिलेट करते हैं कि बुद्धा जो है वो विष्णु का अवतार है, ठीक है। ऐसा भी कहीं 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 पे कहा जाता है, ठीक है। कहीं कहीं पे कहा जाता है कि बुद्धा जो है ये आपके विष्णु के ही अवतार हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, Piklihal and Utnur are important dash sites. Piklihal और उतनूर कौन सी साइट्स है आपकी? Monolithic, palaeolithic, megalithic and Neolithic. फटाफट से बताइएगा इस। पकलीहल और उतनूर जो है ये इंपॉर्टेंट आपकी अवतार से क्या करना है, देखो क्वेश्चन करना है, दो नंबर मिलेंगे अवतार पता होंगे तो, ये करना है क्वेश्चन के साथ, है ना, इसीलिए तो अवतार इंपॉर्टेंट है। देखो वो आपका हिंदू माइथोलॉजी से रिलेटेड है ना, तो आपका एक पोर्शन जो आता है आर्ट एंड कल्चर में वो रिलीजन वाला भी आता है आपका, ठीक है। और रिलीजन के बारे में पता होना क्यों इंपॉर्टेंट है उसके लिए आप चीज़ समझिए, क्योंकि जब आप रिलीजन को समझेंगे तो आप लोगों को समझेंगे, ठीक है, कि क्या उनके बिलीफ्स हैं। तभी आप जब आप सी एच एस एल में जब आप जाते हैं, आपका रिक्रूटमेंट होता है, तो आपको पब्लिक डीलिंग करनी होती है, और पब्लिक से जब आपको डील करना होता है तो ये सारी चीज़ें काम आती हैं, ठीक है, इसीलिए पूछते हैं।
चलिए, सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी होगा, दैट इज नियोलिथिक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, which of the following statements is not correct about Rajya Sabha. Rajya Sabha के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है, बताइए जल्दी से। It has the powers that protect the rights of states against the union. It can, uh, amend a money bill. 12 of its members are nominated by the president. It is the upper house of the parliament of India. तो बताइए इसमें राज्यसभा के बारे में कौन सी स्टेटमेंट गलत है? सभी लोग कमेंट करिए फटाफट से। यस, आशीष, हनुमंता, सोनू, जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। सो, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा option B, that is it can amend a money bill. तो मनी बिल को अमेंड नहीं कर सकता है। तो राज्यसभा को आपका परमानेंट हाउस कहते हैं। परमानेंट हाउस क्यों कहते हैं? ये डिसॉल्व नहीं हो सकता है। ठीक है, ये आपका डिसॉल्व नहीं होता है। मेंबर्स का टेन्योर जो होता है ये छः साल का होता है। ठीक है, हर, अ, दो साल में जो है वो एक तिहाई मेंबर्स आपके रिटायर होते हैं। अच्छा, इसमें जो, अ, it has the powers that protect the rights of states against the union. तो ऑफ कोर्स ये आपका जो है स्टेट्स को अगेंस्ट द यूनियन प्रोटेक्ट करता है। ठीक है, अ, जैसे आपका ऑल इंडिया सर्विसेज के क्रिएशन की बात चल रही है जब, तो वहाँ पर राज्यसभा का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। लेकिन मनी बिल में राज्यसभा की उतनी पावर नहीं होती है। ये आपका जो मनी बिल है उसको अमेंड नहीं कर सकता, सिर्फ रिकमेंडेशन दे सकता है। और प्रेसिडेंट जो है यहाँ पे बारह सदस्यों को नॉमिनेट करते हैं। मैक्सिमम मेंबर्स कितने हो सकते हैं? ढाई सौ मेंबर्स जो है राज्यसभा में टोटल हो सकते हैं, ढाई सौ सीट्स। सो ये आपका upper house of the parliament है, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अतुल, हनुमंता, आशीष राइट। चलिए, The part of the land which is almost surrounded by water on all four sides but connected to the mainland on one side is called dash. एक ऐसी, अ, अ, जो है आपकी वाटर बॉडी, आपका लैंड का part, in fact water body के बारे में नहीं पूछा है, लैंड के बारे में पूछा है, जो चारों तरफ से तो भाई पानी से घिरे हुआ है लेकिन एक साइड में मेन लैंड से कनेक्टेड है। ऐसे, अ, लैंडफॉर्म को क्या कहते हैं? Strait, island, isthmus and peninsula. Good afternoon Mainik, very good afternoon. So इसका करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। सो इसको क्या कहते हैं? इसको पेनिनसुला कहते हैं, जैसे कि भारत है। ओहो ये ठीक है, तो इंडिया को अगर हम देखें तो ये तीनों साइड में, ठीक है, तीनों साइड में पानी से घिरा हुआ है। ठीक है, सा-, सारे साइड से पानी से घिरा हुआ, बस एक साइड में ही आपका मेन लैंड से जुड़ा हुआ है। तो इसको क्या कहते हैं? पेनिनसुला कहते हैं ऐसे स्ट्रक्चर को। स्ट्रेट क्या होता है? स्ट्रेट आपके दो लैंड्स को जोड़ता है। मान लीजिए ये एक आपका लैंड है, ये दूसरा लैंड है, this is first portion, this is second portion. इसके बीच में जो आपका नैरो स्ट्रेच ऑफ वाटर होता है, अ, जो आपका दो वाटर बॉडीज़ को तो ये कर, जो आपकी दो वाटर बॉडीज़ को कनेक्ट करता है, दो लैंड्स को सेपरेट करता है, ठीक है। मतलब लैंड्स को तो ये सेपरेट करेगा और दो वाटर बॉडीज़ को ये कनेक्ट करेगा, उसको स्ट्रेट कहते हैं, ठीक है। आ रही बात समझ में? आ रही बात समझ में? डिफरेंस समझ में आ रहा है गाइज? स्ट्रेट क्या होता है? ये आपकी दो वाटर बॉडीज़ को कनेक्ट करता है लेकिन दो लैंड मासेस को सेपरेट करता है, जैसे कि इंडिया और श्रीलंका। इंडिया और श्रीलंका को कौन सेपरेट करता है? पाक स्ट्रेट, ठीक है। अच्छा, इस्थमस क्या होता है जल्दी से बताइए गाइस। इस्थमस क्या होता है जल्दी से बताइए। आइलैंड क्या होता है? आइलैंड तो चारों तरफ पानी से घिरा होता है, है ना, जैसे जापान एक आइलैंड है। जल्दी से बताइए, इस्थमस बताइए। इस्थमस जो होता है ये आपका स्ट्रेट का उल्टा होता है। तो इस्थमस क्या होता है? ये आपके दो लैंड मासेस को कनेक्ट करने वाली एक पतली सी स्ट्रिप होती है, ठीक है। जैसे एक ये जगह है, ये एक जगह है, तो इनको कनेक्ट करने वाली जो पतली सी स्ट्रिप है इसको इस्थमस कहते हैं। तो ये दो वाटर बॉडीज को सेपरेट करता है और ये जो है आपके दो जगहों को जोड़ता है, जैसे कि इस्थमस ऑफ पनामा, ठीक है। इस्थमस ऑफ पनामा आपने सुना होगा ना, ठीक है। तो ये आपका कनेक्ट करता है कोस्टा रिका को कोलंबिया से, ठीक है। चलिए आगे बढ़े हम लोग। चलिए कोई बात नहीं, गलत आंसर हो जाता है, इट्स ओके, कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, Who among the following won JCB Prize for Literature 2019? JCB Prize Literature 2019 किसने जीता? माधुरी विजय, मनु एस पिल्लई, शांता गोखले, अकीतम अचूतम नंबूदरी। जल्दी से कमेंट करके बताइए, जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर किसने जीता है? हाँ, पनामा पेपर्स लीक सुना था ना आपने? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, यस सही जा रहे हो। जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर 2019 किसने जीता है? सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए होगा, माधुरी विजय ने जीता था 2019 का। सो ये आपका 2018 में ही स्टैब्लिश किया गया था। इसमें 25 लाख जो है कैश प्राइज दिया जाता है, 25 लाख जो है कैश प्राइज दिया जाता है। और भारत में जो है आपका ये एक इंडियन लिटरेरी अवार्ड है, 2018 में स्टैब्लिश किया गया था। अभी 2020 के विनर कौन है ये भी याद कर लीजिए, क्योंकि क्वेश्चन आपको पूछ सकते हैं 2020 विनर कौन थे। सो 2020 में विनर कौन है? राणा दासगुप्ता। अरे आ, नहीं नहीं, राणा दासगुप्ता जो है ये विनर नहीं है, ये इसके फाउंडर हैं।
राणा दास गुप्ता जो हैं ये आपके फाउंडिंग लिटरेरी डायरेक्टर हैं। He is the founding literary director of JCP prize. ठीक है, 2020 के विनर की बात कर लेते हैं। ठीक है, 2019 में माधुरी विजय को मिला था द फार फील्ड के लिए, द फार फील्ड के लिए इनको मिला था माधुरी विजय को। ठीक है, सो 2020 की हम बात करें तो 2020 में अभी नवंबर में अनाउंसमेंट किए गए थे प्राइजेस, तो ये मिला था एस हरीश को मिला है मुस्टैच के लिए। ठीक है, एस हरीश को किसके लिए मिला है? मुस्टैच के लिए मिला है गाइस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। मैंने इसमें जल्दी क्या बताया है आपको हनुमंता, इसमें मैंने आपको जल्दी जल्दी क्या बताया है, धीरे धीरे बताया। अच्छा बताइए आपको क्या समझ नहीं आया है, बताइए हनुमंता। हनुमंता बताइए आपको क्या समझ नहीं आया है, मैं एक बार फिर से रिपीट कर दूंगी। इसमें कोई भी ऐसी चीज़ है या फिर प्रीवियस किसी भी क्वेश्चन में कोई भी ऐसी चीज़ है जो आपको समझ ना आई हो तो आप मुझे बता दीजिए, मैं आराम से इसको कर लूँगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, who among the following was dropped from the All India Council of Sports in January 2020 for not being active enough? तो All India Council of Sports में से किसने ड्रॉप किया था जनवरी 2020 में, क्योंकि वो एक्टिव नहीं थे? Viswanathan Anand, Pullela Gopichand, Harbhajan Singh and K Srikanth. So correct answer क्या होगा इसका? सो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन है that is Viswanathan Anand. Current affairs related था, मे बी आपको ना पता हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, pineapple is a dash plant. Pineapple कैसा प्लांट है? Hydrophyte, mesophyte, xerophyte and hygrophyte. जल्दी से बताइएगा इस, पाइनएप्पल कैसा प्लांट है आपका? Mesophyte, xerophyte, hydrophyte. So hydrophyte कौन से होते हैं आपके? जो वाटर प्लांट होते हैं, जो आपके पानी में उगते हैं। ठीक है, हाइड्रोफाइट। ठीक है, जैसे कि आपका वाटर हाइसिंथ है। ठीक है, सो ये पानी में इनकी जो है जड़ी पानी पे तैरते हैं, हाइड्रोफाइट्स टाइप के प्लांट, जैसे लोटस है आपका। ठीक है, आपका हाइड्रोफाइट है। ठीक है, सो मीजोफाइट कौन से होते हैं जिनमें आपको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हाइड्रोफाइट जो है जो पानी में आपके पैदा होते हैं। मीजोफाइट होते हैं जिनमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती। आप अगर थोड़ी बहुत जैसे बारिश वगैरह होती है तो आप उसमें उसका काम चल जाएगा। जेरोफाइट कौन से होते हैं जो आपके ड्राई रीजन्स में आपके ग्रो कर सकते हैं, अडेप्टेड होते हैं वो ड्राई रीजन्स के लिए, उनको जेरोफाइट कहते हैं। एंड हाइग्रोफाइट कौन से होते हैं आपके? हाइग्रोफाइट बताइए। अच्छा, इसका करेक्ट आंसर तो पहले मैं बता देती हूँ, ऑप्शन सी हो जाएगा, दैट इज जेरोफाइट। हाइग्रोफाइट कौन से होते हैं आपके? हाइग्रो जो वेट कंडीशंस में आपके ग्रो होते हैं, ठीक है, कैसे होते हैं? जो आपके वेट कंडीशंस में ग्रो होते हैं वो आपके हाइग्रोफाइट्स होते हैं, ठीक है। तो इनको जैसे कि आपका जो वेटलैंड्स वगैरह हैं जहाँ पे स्वैम्पी ग्राउंड्स रहता है वहाँ पे अच्छे ग्रो करते हैं, ठीक है। प्रीवियस क्वेश्चन कौन सा? ये जेसीबी प्राइस वाला या फिर स्ट्रेट वाला? हनुमंता एक बार कमेंट करके बताइए, स्ट्रेट वाला क्वेश्चन या फिर जेसीबी प्राइस वाला, कौन सा समझ नहीं आया आपको? एक बार कमेंट करके बताइए हनुमंता। सो इसका तो जेरोफाइट करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आप बताइए, बताइएगा फिर मैं बता दूंगी उसके बारे में। So who was the youngest member of parliament to be elected in 2019? 2019 में जो आपके पर्सन इलेक्ट हुए थे यंगेस्ट मेंबर, वो कौन से थे? तेजस्वी सूर्य, चंद्रानी मुर्मू, नुसरत जहान एंड मिमी चक्रवर्ती। जल्दी से बताइए, यंगेस्ट मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कौन थे? सो 2019 में कौन बने थे? चंद्रानी मुर्मू, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं गाइस, सभी लोग कमेंट करिए। हनुमंता जल्दी से बताइए अगर आपको कोई क्वेश्चन में डाउट था, कौन सा क्वेश्चन था वो आप मुझे बताइए, ठीक है, नहीं तो आगे बढ़ते हैं, फिर मत कहिएगा नहीं बताया मैंने, ठीक है। चलिए ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है इसका, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, which is the largest river island in the world? ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर exam में एक बार जरूर पूछते हैं। Majuli island, Srirangam island, Agatti island and Bhavani island, जल्दी से बताइए। सो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए होगा, दैट इज मजूली आइलैंड, ये आपका लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है। ब्रह्मपुत्र नदी के वजह से इसका फॉर्मेशन होता है मजूली आइलैंड का, ठीक है। So option A correct answer हो जाएगा। Yes Atul Akash, right, option A correct answer है। नेक्स्ट देखिए, which of the following is a water soluble vitamin? पानी में घुलने वाला घुलनशील जो है आपका विटामिन कौन सा है? So vitamin C, vitamin D, vitamin A and vitamin K, जल्दी से बताइए। हाँ, मजूली आइलैंड जो है असम में लोकेटेड है और Majuli island only island district है इंडिया में।
सो, कौन सा विटामिन है आपका जो वाटर सॉल्युबल है? सो विटामिन सी है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसीलिए विटामिन सी की गोलियां खानी पड़ती हैं अलग से, ठीक है। अभी जैसे कोविड के लिए विटामिन सी बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। तो विटामिन सी का डेफिशिएंसी डिजीज़ क्या है? इसकी वजह से आपको क्या हो जाता है? स्कर्वी हो जाता है। विटामिन डी की डेफिशिएंसी की वजह से रिकेट्स होता है। विटामिन ए की डेफिशिएंसी से क्या होता है? नाइट ब्लाइंडनेस होती है, ये तो सबको पता है। विटामिन के की डेफिशिएंसी से बताइएगा इस। Yes, vitamin C correct answer है आशीष, यस आकाश। विटामिन के की डेफिशिएंसी से क्या होता है जल्दी से बताइए। ये आपका क्लॉटिंग में काफ़ी हेल्प करता है। तो विटामिन के की डेफिशिएंसी से क्या हो सकता है आपको? हेमरेज हो सकता है, हेमरेज हो सकता है आपको विटामिन के की डेफिशिएंसी से, ठीक है। एक्सेसिव ब्लीडिंग हो सकती है क्योंकि ये आपका क्लॉटिंग में बहुत हेल्प करता है। This helps in clotting. तो जब आपकी ब्लड में क्लॉटिंग नहीं होगी तो क्या होगा, ठीक है ना, एक्सेसिव लॉस ऑफ ब्लड होगा। यस, बिल्कुल सही आशीष, राइट। अच्छा हनुमंता, अच्छा मैं फिर से बता रही हूँ आपको आइलैंड इस्थमस वाला जो क्वेश्चन था ना, देखिए ये इंडिया है हमारा, ठीक है, ये आपका तीन साइड से पानी से घिरा हुआ है, ठीक है, और एक साइड ये मेन लैंड से कनेक्टेड है, ये एशिया का पार्ट है, ठीक है। सो इसको हम बोलेंगे पेनिनसुला। तो आपने सुना होगा, हमने बोलते हैं, हम बोलते हैं इंडियन पेनिनसुला, ठीक है, ये पेनिनसुला हो गया। अच्छा, एक आपका ये लैंड वन है, ये आपका लैंड टू है, ठीक है। इसके बीच में एक जो है पतला सा पानी की नालिका जैसा है कुछ, ठीक है, नैरो स्ट्रिप ऑफ वाटर है, नैरो स्ट्रिप ऑफ वाटर है, ठीक है, ये आपकी फ्लो कर रही है। तो जो दो लैंड मासेस को नैरो स्ट्रिप ऑफ वाटर आपकी जो सेपरेट करती है, इसको हम कहते हैं स्ट्रेट। जैसे कि फॉर एग्जांपल जैसे भारत है और जो आपका श्रीलंका है, इसको पाक स्ट्रेट सेपरेट करता है। तो पाक स्ट्रेट देखिए आपका भारत श्रीलंका को तो सेपरेट करता है, लेकिन जो आपका बे ऑफ बंगाल है और जो अरेबियन सी का पानी है उसको वो जोड़ता भी है, ठीक है। तो दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट करता है स्ट्रेट आपका, और दो लैंड मासेस को सेपरेट करता है। इसका जस्ट ऑपोजिट जो होता है वो इस्थमस होता है, ठीक है। इसका जस्ट ऑपोजिट जो होता है वो आपका इस्थमस होता है। इस्थमस क्या होता है, ये जैसे आपका कोई भी एक लैंड है, ठीक है, और इसको एक पतली सी स्ट्रिप से दूसरे लैंड से कनेक्ट करेगा, जैसे कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका है, बीच में है इस्थमस ऑफ पनामा, ठीक है, बीच में क्या है, इस्थमस ऑफ पनामा है। तो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को ये पतली सी एक स्ट्रिप जो ज्वाइन करती है, दो लैंड मासेस को जो जोड़ती है, उसको इस्थमस ऑफ पनामा मतलब इस्थमस कहते हैं। तो isthmus of Panama North America South America को ज्वाइन करता है और दो वाटर बॉडीज को सेपरेट करता है, पैसिफिक ओशन अटलांटिक ओशन को ये सेपरेट करता है। आ रही बात समझ में? तो इस्थमस और जो स्ट्रेट है ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। ओके, अभी क्लियर है?
अभी आई थिंक क्लियर है। चलिए ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग। Which of the following is the pension scheme introduced by Government of India exclusively for senior citizens in May 2017? इनमें से कौन सी एक पेंशन स्कीम है जो सरकार ने सीनियर सिटीजन्स के लिए मई 2017 में लॉन्च की थी? PMGAY, PMVVY, PMMVY, PMGSY। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, प्रधानमंत्री, देखिए अब यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म दे रखी है आपको, मातृ जो आपका मदर्स के लिए जो स्कीम है मातृ वंदना योजना, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना, एंड ये भी आपकी एक योजना है। जल्दी से बताइए। सो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, दैट इज प्रधानमंत्री वय वंदना योजना जो है ये आपकी सीनियर सिटीजन्स के लिए लॉन्च की गई थी मई 2017 में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा इस। Yes, option B correct answer होगा, सी नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Mekhela Chador is a traditional dress from the state of dash. तो ये एक ट्रेडिशनल ड्रेस है, कौन से स्टेट की है? त्रिपुरा, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल एंड असम। मेकेला चादोर, जल्दी से बताइए, अगर पता है तो फटाफट से कमेंट करिए, नहीं पता है तो भी बता दीजिए कि नहीं पता है। सो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन डी होगा, दैट इज असम। असम का ये ट्रेडिशनल ड्रेस है। तो देखिए आपने देखा होगा अभी प्रीवियस शिफ्ट में आपको पूछा गया था कि एक डांस फॉर्म के बारे में, ठीक है, लक्षद्वीप का पूछा गया था। यहाँ पर आपको ट्रेडिशनल ड्रेस के बारे में पूछ लिया है। ठीक है, तो देखिए ज़्यादातर आपको ऐसे रीजन्स के पूछेंगे जहाँ के बारे में आपको कम पता होगा। चलिए, so option D correct answer है इसका। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट देखिए, dash is the tube that carries urine from the kidney to the urinary bladder. तो कौन सी ट्यूब है जो यूरिन को किडनी से यूरिनरी ब्लैडर तक लेकर जाती है? So ureter, urethra, sphincter and aorta. जल्दी से बताइए। ठीक है, तो कौन सी ये आपकी ट्यूब होती है जो कैरी करती है यूरिन को from kidney to the urinary bladder? क्या कहते हैं इसको? यूरेटर कहा जाता है। ठीक है, so this is urethra, sorry this is your urinary bladder. ठीक है, ओके, क्लियर है सभी को ये? यहाँ पे किसी को डाउट है तो गाइस पूछ सकते हो आप।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट देखिए, सो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, दैट इज यूरेटर। नेक्स्ट देखिए, as of January 2020 who held the title of India's youngest chess master, chess grand master? D Gukesh, Ramesh Babu Praggnanandhaa, Viswanathan Anand and Parimarjan Negi. जल्दी से बताइए, एज ऑफ जनवरी 2020 किसने टाइटल हेल्ड किया India's youngest chess grand master का? यस, बिल्कुल सही आंसर है Hanumantha, yes right, option A correct answer है, that is D Gukesh. D Gukesh यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, which of the following is an example of Chola empire temples? Badami cave, Chennakeshava temple, Airavateshwara temple and Virupaksha temple. तो चोला के जो ग्रेट बिल्डिंग टेम्पल्स हैं कौन कौन से हैं आपके? एक तो आपका बृहदेश्वरा टेम्पल है, बृहदेश्वरा टेम्पल है, एक आपका गंगाई कोंड चोलापुरम टेम्पल है आपका एक, और एक कौन सा है आपका ऐरावत, ऐरावतेश्वरा टेम्पल है। तो ये फेमस आपके, अ, जो है चोला टेम्पल्स हैं। So option C correct answer हो जाएगा, दैट इज अरतेश्वरा। हाँ बिल्कुल, वो किडनी में जो स्टोन होता है वो आपके, अ, कैल्शियम की वजह से ही फॉर्म, कैल्शियम के ही आपके कंपाउंड्स होते हैं जो आपके फॉर्म होते हैं, right. Yes, option C correct answer होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, Flagella are the hair-like structures which act as organelles of locomotion in which of the following organisms? कौन से ऑर्गेनिज्म में फ्लैगला होता है जो उस ऑर्गेनेली को चलने के लिए जो है, अ, मतलब लोकोमोशन के लिए हेल्प करता है? Amoeba, bacteria, virus and paramecium. जल्दी से बताइए। सो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? बैक्टीरिया होगा। सो बैक्टीरिया में आपका जो है फ्लैगला होता है, जैसे मान लीजिए आपका बैक्टीरिया है तो इसमें इस तरह से थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो उसको अलाउ करते हैं लोकोमोशन के लिए। ठीक है, चलिए ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। River Sharavati plunges as which of the following waterfalls? River Sharavati जो है ये आपके कौन से रूप में, अ, जो है वाटरफॉल की तरफ फॉल करती है? सोचीपारा, अथिरापल्ली, होगेनाकल एंड जेरूसोप, जेरूसोपे। जल्दी से बताइए। हाँ ऐसे ही लग रहा है आशीष रिविजन नहीं किया है, सब गलत हो जा रहा है। चलिए कोई बात नहीं, अभी गड़बड़ करोगे कोई बात नहीं, इसका मतलब ये है कि अभी आपका प्रैक्टिस छूटा हुआ है, रिविजन हो जाएगा अभी। जल्दी से बताइए।
सो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? So option D will be the correct answer for this, that is Jerusope. ठीक है, जेरुसोपे इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, in which city is Indian river rail coach factory located? Indian Railways की रेल कोच फैक्ट्री कहाँ पर है? कपूरथला, चेन्नई, बेंगलुरु एंड चितरंजन। जल्दी से बताइए, फटाफट से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। Indian railway rail coach factory कहाँ पर लोकेटेड है? देखिए हार नहीं माननी चाहिए, गड़बड़ हो रही है तो क्या हुआ, टिके रहिए ना। यही तो यहाँ पे आपका शो करता है कि कितना आप डेडिकेटेड है अपनी पढ़ाई के लिए। अगर नहीं आता है मतलब सिर्फ सही करने के लिए थोड़े ना है, गलती भी अगर हो रही है तो उसके लिए भी उसको फेस करिए ना कि गलत हो रहा है, मुझे ये गलती नहीं करनी है। जानेंगे तभी तो उसको सुधारेंगे ना चीज़ों को। चलिए जल्दी से बताइए, फ्लैगला नाम दिया गया है, वो आपका थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो है उसको नाम दिया गया है फ्लैगला। ठीक है Hanumanta, yes right, option A correct answer है Monica, that is Kapurthala. So Kapurthala जो है ये आपका कहाँ पर लोकेटेड है? This is located in Punjab. ठीक है, पंजाब में लोकेटेड है। Yes right, option A correct answer है कपूरथला। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, What was the weight of Chandrayaan two spacecraft launched in July 2019? Chandrayaan 2 हमारा लॉन्च किया गया था जुलाई 2019 में। इसका वेट कितना था? 3.3 टन, 3.8 टन, 4.3 टन एंड 2.9 टन। जल्दी से बताइए। यस आशीष, प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट है। सो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा, दैट इज 3.8 टन। ठीक है, 3.8 टन इसका वेट था चंद्रयान 2 का। सो चंद्रयान 2 के साथ एक लैंडर भेजा गया था। ठीक है, लैंडर का नाम क्या था? विक्रम था। और एक रोवर भेजा गया था, रोवर का क्या नाम था? प्रज्ञान। ठीक है, प्रज्ञान रोवर था। Yes right, option B correct answer है आशीष, हनुमंता, मोनिका राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, in which year was UNICEF founded? UNICEF जो है वो कब फाउंड किया गया था? 1948, 1946, 1945 एंड 1949। इसका फुल फॉर्म क्या हो गया है? United Nations Children Fund. पहले इसका नाम था United Nations International Children Emergency Fund, लेकिन अब इसका नाम बदलकर यूएन चिल्ड्रन फंड कर दिया गया है। सो, कब फाउंड किया गया था यूनिसेफ को? So this was founded in 1946। बिल्कुल सही है, 1946 correct answer Ashish, right option B. UNICEF के बारे में और चीज़ें बताइए जल्दी से, हेडक्वार्टर्स बताइए, इसके हेड के बारे में बताइए। सो, ये आपकी स्पेशलाइज्ड एजेंसी है ऑफ यूएन, तो हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है इसके यूनिसेफ के, जल्दी से बताइए।
फटाफट से बताइए कहाँ पर है इसके हेडक्वार्टर? जहाँ पर यूएन के हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क यूएस में इसके हेडक्वार्टर है। इसके करंटली डायरेक्टर जनरल कौन है, हेड कौन है? डायरेक्टर जनरल कर लो, हेड बोल दो, ठीक है। तो हेनरीटा, हेनरीटा एच फोरे हैं, ठीक है। इसकी करंटली जो हेड है she is Henrietta H Fore, ठीक है। सो 11 दिसंबर 1946 में यूनिसेफ आपका जो है स्टैब्लिश हुआ था। स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूएन की, राइट, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यस आशीष, राइट मोनिका। चलिए आगे बढ़ते हैं। यस नेक्स्ट देखिए, as of February 2020 how many members represent the state of Uttar Pradesh in Lok Sabha? Lok Sabha में उत्तर प्रदेश की कितनी सीटें हैं एज ऑफ फरवरी 2020? 48, 80, 62 या फिर 39? जल्दी से बताइए कितने, अच्छे से पूछा गया कितने मेंबर्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं स्टेट ऑफ यूपी को, बात तो वही है खैर। चलिए जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। सो, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, that is 80, ठीक है। 80 सीट्स हैं यूपी की लोकसभा में, सबसे ज्यादा यूपी की सीट्स हैं लोकसभा और राज्यसभा दोनों में, है ना। चलिए राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? Yes Atul right correct answer है, मोनिका राइट करेक्ट आंसर है। राज्यसभा सीट इन यूपी फटाफट से बताइए राज्यसभा की कितनी सीट्स हैं यूपी में? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन बी हो जाएगा, that is Jack Dorsey. ये कोई मैथ्स थोड़ी ना है कि हर एक आंसर निकालना पड़ेगा, आता है तो आता है, नहीं आता तो नहीं आता, है ना। फटाफट से आंसर आना चाहिए सबका। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए। As of January 2020, who held the national record in both 800 meter and 1500 meter sprint events? तो जनवरी 2020 में किसने नेशनल रिकॉर्ड हेल्ड किया है 800 मीटर और पा-, 1500 मीटर के स्प्रिंट इवेंट्स में? अय्यासामी धरुण, अविनाश साबले, मोहम्मद अनास एंड जिनसॉन जॉनसन। फटाफट से बताइए। सो, किसने नेशनल रिकॉर्ड बनाया था? सो, जिनसन जॉनसन ने नेशनल रिकॉर्ड बनाया था, ठीक है। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन डी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट देखिए। Atul option D correct answer होगा, Ashish option D correct answer होगा। नेक्स्ट देखिए, Sachin Tendulkar scored his first ODI century in his dash match 76, 79, 78 and 77। जल्दी से बताइए सचिन तेंदुलकर ने जो अपना फर्स्ट ओडीआई सेंचुरी स्कोर किया था वो कौन से मैच में किया था? 76, 79, 78 एंड 77। Yes Deepak, Jinson Johnson previous question का करेक्ट आंसर है। सचिन के बारे में बताइए, ये तो आप लोग को पता होगा, ठीक है। सचिन तेंदुलकर के तो काफी लोग फैन हैं। So correct answer option C होगा, that is 78, ठीक है। 78 मैच में उन्होंने अपना पहला ओडीआई सेंचुरी स्कोर किया था। Yes Ashish right, Deepak correct answer option, uh, C.
Yes Monica, right option D जो है, सी जो है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, laterite soil is rich in dash. Laterite soil आपका किसमें रिच है? Potassium, iron oxide, phosphorus and calcium carbonate. जल्दी से बताइए, लेटराइट सॉइल जो है, तो लेटराइट सॉइल पहली बात तो आपका किसकी वजह से फॉर्म होता है? लीचिंग की वजह से आपका फॉर्म होता है। तो लीचिंग की वजह से क्या होता है, जो भी आपके इंपॉर्टेंट मिनरल्स हैं वो सारे क्या होते हैं, नीचे चले जाते हैं, ठीक है। ऊपर क्या रह जाता है? आयरन और सिलिका रह जाता है। सो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन बी होगा, दैट इज आयरन ऑक्साइड, ठीक है। आयरन ऑक्साइड आपका लेटराइट सॉइल आयरन ऑक्साइड में रिच होता है, तो लेटराइट सॉइल में आपका कैश्यू नट्स जो है इनको ग्रो किया जा सकता है। सॉइल वाले सेशन में मैंने आपको पूरा पढ़ाया था, तो अगर आपने सॉइल वाली क्लास अटेंड नहीं की है, एसएससी फुल कोर्स का जो प्लेलिस्ट है हमारे चैनल पे, उसमें जाके देखिए, सॉइल्स इन इंडिया के बारे में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। चलिए, yes Monica, Deepak, option B correct answer है। नेक्स्ट देखिए guys, who is the author of the book Kerala God's own country? तो केरला गॉड्स ओन कंट्री के ऑथर कौन है? तकाजी शिवशंकरा पिल्लई, शशि थरूर, सुधा मूर्ति एंड जीत थाइल। फटाफट से बताइए, अगर आपको पता है तो जल्दी से बताइए गाइस, ऑथर कौन थे इस किताब के? सो, कौन थे इस किताब के author? So option B correct answer हो जाएगा, शशि थरूर। शशि थरूर के द्वारा लिखी गई ये बुक है। चलिए, शशि थरूर की लिखी हुई बुक ना काफ़ी पूछी जाती हैं, तो कभी भी चर्चा में आए तो फटाफट से उसको अच्छे से याद कर लो, है ना। चलिए नेक्स्ट देखिए, which of the following states is included in the six schedule of the constitution of India? तो जितने भी शेड्यूल्स हैं सारे याद कर लो, इंपॉर्टेंट है आपके, वहां से क्वेश्चन पूछते हैं। तो छठी जो अनुसूची है इसमें आपके, मैंने आपको तरीका बताया था ए एम टी एम करके याद कर लो, ठीक है। A for Assam, M for Manipur, T for Tripura and M for Meghalaya, ठीक है। तो छठी अनुसूची में जो है आपके चार स्टेट्स जो है आपके इंक्लूडेड हैं इन द सिक्स शेड्यूल, ठीक है। तो आपके उसमें से ए एम टी एम करके इसको याद कर लो। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? करेक्ट आंसर हो जाएगा option C, that is Mizoram. Sorry, ये मेघालय नहीं होगा, मिजोरम होगा। मेघालय है एक आपका, मिजोरम है, ये तो मेघालय हो गई, ये मिजोरम है, मैंने मणिपुर लिख दिया। चलो अब ये भी कंफ्यूजन हो सकता है इस वाले तरीके से, है ना। तो A M T M, Assam, Manipur, sorry again Manipur, Assam, Meghalaya, त्रिपुरा एंड मिजोरम, ठीक है, ऐसे याद कर लो, ठीक है। देखिए त्रिपुरा और मिजोरम से आपका जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करता है, तो ये तो दोनों साथ में चलेंगे, ठीक है। तो बचा कौन सा? मेघालय बचा। तो असम और मेघालय, असम मेघालय की location just back to back है, तो असम और मेघालय ऐसे याद कर लो, असम मेघालय त्रिपुरा मिजोरम, ये आपकी छठी अनुसूची के पार्ट हैं सभी, ठीक है। So option C correct answer हो जाएगा, ठीक है, मणिपुर नहीं होगा। अरे गलती तो इंसान से ही होती है आशीष, है ना, मैं कोई भगवान थोड़ी ना हूँ कि मुझसे गलती नहीं होगी। चलिए, सो हो जाता है कंफ्यूजन, किसी को भी हो सकता है। तो असम मेघालय त्रिपुरा एंड मिजोरम, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, when is international ozone day celebrated? International ozone day जो है ये आपका कब सेलिब्रेट किया जाता है? दो अक्टूबर, इकतीस अक्टूबर, नौ अगस्त या फिर सिक्सटीन सितंबर? जल्दी से बताइए, फटाफट से कमेंट करके बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। इंटरनेशनल ओजोन डे सो ये कब मनाया जाता है? ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, that is sixteen सितंबर को ये मनाया जाता है। दो अक्टूबर को गांधी जयंती मनाते हैं, गांधी जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को किसकी बर्थ एनिवर्सरी होती है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की। Yes Deepak, Ashish, Monika, right option D correct answer है। सरदार वल्लभ भाई पटेल की बर्थ एनिवर्सरी होती है इकतीस अक्टूबर को। इसको नेशनल यूनिटी डे के तौर पर भी मनाते हैं, नेशनल यूनिटी डे के तौर पर भी इसको मनाया जाता है, ठीक है। सिक्सटीन सितंबर को आपका ओजोन डे मनाया जाता है। ट्वेंटी नाइन अगस्त को आपका नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं, मेजर ध्यानचंद की बर्थ एनिवर्सरी होती है, मेजर ध्यानचंद की बर्थ एनिवर्सरी होती है, ठीक है। क्लियर सभी को? चलिए नेक्स्ट देखिए, nibble in computer terminology is called dash, bit, half bit, half byte and byte. Nibble क्या होता है? तो आपका जो एक बाइट होता है इसमें बिट्स होते हैं। कितने बिट्स होते हैं? टोटल एट बिट्स होते हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें कि आपका जो चार बिट्स हैं वो आपके एक निबल को फॉर्म करते हैं, ठीक है। तो यानी कि एक बाइट में कितने निबल हो गए आपके? दो निबल हो गए, ठीक है। तो फिर हम ऐसे कह सकते हैं कि एक बाइट या फिर जो एक निबल है इसको हम कैसे लिख सकते हैं? हम इसको हाफ अ बाइट लिख सकते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, that is half byte. Clear है ये गाइस? समझ में आ गया ये? किसी को डाउट है इसमें? चलिए ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। Ashish option C correct answer होगा इसका।
ठीक है, Monica option C correct answer हो जाएगा। हाफ अ बाइट, बिट और बाइट में कंफ्यूज नहीं होना, बिट छोटा यूनिट है, निबल से छोटा यूनिट है बिट जो है आपका। ठीक है, अभी क्लियर है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, where is the tomb of Sher Shah Suri located? Sher Shah Suri की टॉम्ब जो है वो कहाँ पर है? रोहतासगढ़, सासाराम, चौसा या फिर दिल्ली? जल्दी से बताइए। Hanumanta option C correct answer होगा। तो जल्दी से बताइए शेरशाह सूरी का जो टॉम्ब है ये कहाँ पर लोकेटेड है? So this is located in Sasaram. ठीक है, सासाराम में लोकेटेड है। Yes, option B correct answer है। अतुल आशीष, यस राइट। ठीक है, Sasaram option B correct answer है। नेक्स्ट देखिए, as of January 2020 president of BCCI, BCCI के प्रेसिडेंट कौन है? रवि शास्त्री, सौरव गांगुली, सुनील गावस्कर, हर्षा भोगले। ये तो गलत होना ही नहीं चाहिए। बीसीसीआई के प्रेसिडेंट एज ऑफ जनवरी 2020। यस, जल्दी से कमेंट करके बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। सो, इसका करेक्ट आंसर होगा option B, that is Sourav Ganguly, है ना। Yes Ashish right, Deepak correct answer है। Yes Lakshya right, option B correct answer है, that is Sourav Ganguly, right. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, who among the following received the Padma Bhushan in 2019? 2019 में किसको पद्म भूषण मिला था? सुनील छेत्री, भूपेन हजारिका, मोहनलाल विश्वनाथन एंड विराट कोहली। 2019 का पद्म भूषण से किसको सम्मानित किया गया था? जल्दी से बताइए, क्विकली कमेंट करिए गाइस, करेक्ट आंसर क्या होगा? सो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन सी होगा, that is Mohanlal Viswanathan. Viswanathan जो भूपेन हजारिका थे इनको भारत रत्न मिला था 2019 का। ठीक है, 2019 का भारत रत्न किसको मिला था? भूपेन हजारिका, नानाजी देशमुख और प्रणब मुखर्जी को मिला था। ठीक है, अभी आपको पद्म विभूषण जो है आपके पद्म विभूषण, पद्म भूषण ये आपके अनाउंस किए गए थे, तो ये मैंने आपको ऑलरेडी करवा चुकी हूँ। ठीक है, इस पे आपका जो है पूरा जो पेज है वो भी अपडेट कर दिया गया है रिलेटेड टू अवार्ड्स। ठीक है, और विनर्स जो है पद्म विभूषण के इस बार एस पी बाला सुब्रमण्यन, नरेंद्र सिंह कपानी, बीबी लाल, और इस बार याद रखिएगा जो शिंजो आबे हैं उनको भी दिया गया है। ठीक है, जापान के जो शिंजो आबे हैं 2021 का पद्म विभूषण उनको दिया गया है। नेक्स्ट देखिए, as of January 2020 who is the managing director of Yes Bank? 2020 के हिसाब से बताइएगा येस बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर कौन थे? आदित्य पुरी, रवनीत गिल, अरुंधति भट्टाचार्य एंड अमिताभ चौधरी। जल्दी से बताइए। सुनील छेत्री तो फुटबॉलर हैं आपके। जल्दी से बताइए managing director of Yes Bank कौन है?
जल्दी से बताइए गाइस। ये जनवरी 2020 की बात चल रही है, इसके बाद बदल गए थे, तो उस टाइम पे कौन थे? रवनीत गिल थे। अभी पूछे कोई करंट का पूछे, करंट येस बैंक के जो एमडी हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है ये? प्रशांत कुमार, ठीक है, याद रखिएगा। करंटली कौन है? प्रशांत कुमार हैं, और रवनीत गिल जो थे ये पुराने थे, ठीक है। चलिए ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। Yes Monica, right option B आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट देखिए। ओके चलिए क्वेश्चन ही खत्म हो गए। सो गाइज यहाँ पर हमने जो है क्वेश्चंस आपके कवर कर लिए हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट सेशन होगा रात को 9 बजे होगा। सो ज्योग्राफी अभी हमारा चल रहा है, उसमें अगर किसी ने नहीं ज्वाइन किया है वो बैच तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये बैच आपका फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट आपको PendulumEdu का यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना है, ठीक है। और रोज़ रात को 9 बजे आपकी जीके की स्टैटिक पोर्शन की क्लासेस होती हैं। अभी ज्योग्राफी उसमें चल रहा है, हम लोग ने कल जो कवर किया था एग्रीकल्चर इन इंडिया कवर किया था, ठीक है। सो चलिए रात को 9 बजे वाली क्लास में मिलते हैं। अभी 3 बजे से आपकी जो है previous year session चलेगा इंग्लिश का, तो उसको आप अटेंड करिएगा, अच्छे से ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। All the best guys and thank you so much for joining the session.